अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा जनरल मैथमेटिक्स का लेक्चर नंबर फाइव है, function एंड क्वाड्रेटिक का, ठीक है, पार्ट टू है। इसमें जो है हम सबसे पहले ग्राफ के बारे में पढ़ेंगे। ये टॉपिक जो है function का सारा तो ग्राफ से रिलेटेड है और मैं कोशिश करूँगी कि आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूँ तो आप लोगों को इजी होगा पेपर में अगर कोई क्वेश्चन आ जाता है। फॉर एग्जांपल हमारे पास देखें तो function किसी भी function का ग्राफ कैसे बनाते हैं हम। F of x is equal to y square हमने ले लिया function एक। अब इसका हम function कैसे बनाएंगे, मतलब हमारे पास तो अभी सिर्फ x है, वैल्यू तो कोई नहीं है, तो हम इसमें वैल्यू पुट करके देखेंगे कि कैसे इसके ग्राफ बनता है। तो सबसे पहले हमने लिया f of x is equal to x square. हमारे पास जो क्वेश्चन है उसमें हमने पहले ज़ीरो डाली वैल्यू, तो ज़ीरो का रिजल्ट क्या आता है, ज़ीरो। ज़ीरो का यहाँ पर भी ज़ीरो पुट करेंगे, यहाँ पर है तो, तो ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो आता है। फिर वन पुट करके देखेंगे कि अगर हमारे पास एफ ऑफ एक्स की जगह वन हो तो हमारे पास क्या आता है, वन का स्क्वायर वन वन ज़र वन ही आता है। फिर टू पुट करके देखा हमने तो टू टू ज़र फोर आता है हमारे पास। इस तरह बंदा करता रहता है, लेकिन इतना ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं, यहाँ तक भी बहुत है, आपको समझ आ जाए, ठीक है। उसके बाद देखें तो हम अब एक हमने लिया एक्सिस बनाए, वाई एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बनाए, ठीक है। अब हमारे पास ज़ीरो जब था तो उसकी वैल्यू ज़ीरो ही थी, एक्स एक्सिस का भी ज़ीरो तो वाई एक्सिस का भी ज़ीरो। दूसरा देखें हमारे पास अब जब हमारे पास वन था तो वाई एक्सिस भी क्या था, एक्स एक्सिस वन था तो वाई एक्सिस भी वन था, वन का वन दोनों का, ठीक है। फिर देखिए जब हमारे पास एक्स एक्सिस हमारे पास टू था तो वाई एक्सिस हमारे पास फोर आया, तो टू ये और फोर ये, तो हमारे पास एक हमने जब इनको ज्वाइन किया तो ये ऐसे बन गया ग्राफ। और इसकी जो हमारी दूसरी साइड बनेगी वो इसी का रिफ्लेक्शन बनेगी, ठीक है। इसमें ज़रूरी नहीं होता कि एग्जैक्ट वही पॉइंट हो, बस एक शेप बनानी होती है कि ये क्या शेप ग्राफ किस शेप में बन गया। तो इस शेप को हम कहते हैं पैराबोला, ठीक है। ये पैराबोला की शेप बन गई। अब हमारे पास जब एक function आ गया तो हम एक function से बहुत सारे function भी बना सकते हैं। एक function का ग्राफ हमें पता चल गया, अब इसके साथ अगर प्लस टू हो जाए, दूसरा function आ जाए, तो हम उसका ग्राफ कैसे बनाएंगे, आगे हम वो देखते हैं। अब देखिए हमारे पास अब function है वर्टिकल शिफ्टिंग, इसमें हम शिफ्ट करेंगे। जब हमारे पास एक function था f of x is equal to x square, तो हमारे पास अगर एक्स स्क्वायर के साथ प्लस थ्री आ गया तो इसका क्या मतलब, वर्टिकल शिफ्ट में हमारे पास मतलब आता है कि ये vertically three point three unit up हो गया, मतलब थ्री प्लस है ना, तो प्लस की वैल्यू ऊपर होगी और माइनस की वैल्यू नीचे होगी। अगर ये माइनस थ्री होता तो इसके हम पैराबोला यहाँ पर बनाते, ऐसे करके यहाँ पर आ जाता इसका पैराबोला, ठीक है, ये शेप ऐसी हो जाती अगर माइनस थ्री होता। लेकिन ये पॉजिटिव थ्री था तो इसका हमारा ग्राफ ऊपर हो गया थ्री यूनिट। अब हमारे पास वर्टिकल शिफ्ट का ये पॉजिटिव और नेगेटिव का, अगर हॉरिजॉन्टल शिफ्ट आए हमारे पास तो हॉरिजॉन्टल पे फिर हम ये वर्टिकल एक्सिस होते हैं ना, तो इसलिए हमने इसको ऊपर नीचे किया। हॉरिजॉन्टल शिफ्ट में हमारे पास ये हॉरिजॉन्टल लाइन होती है तो इसमें शिफ्ट करेंगे। ये याद रखना कि जैसे वर्टिकल का ये पॉजिटिव था ये नेगेटिव, तो एक्स एक्सिस का ये पॉजिटिव साइड होती है और ये नेगेटिव साइड होती है, ठीक है, पैराबोला को शिफ्ट करने के लिए। तो हमारे पास जब थ्री एक्स पॉजिटिव है तो हम यहाँ पर थ्री यूनिट मूव करेंगे, और अगर थ्री एक्स माइनस थ्री होता तो हम इस तरफ थ्री यूनिट पैराबोला को मूव करते, ठीक है। होप सो आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, शिफ्टिंग कैसे होती है, ठीक है।
नेक्स्ट आ जाते हैं हम रिफ्लेक्शन की तरफ। <clears throat> रिफ्लेक्शन नाम से ही समझ आ जाती है कि रिफ्लेक्शन किसी चीज़ का रिफ्लेक्शन उल्टे को कहते हैं, ठीक है। मिरर जैसे मिरर में हमारी साइड चेंज हो जाती है, इस तरह कैमरे में जैसे हो जाता है तो वैसे ही रिफ्लेक्शन। अब हमारे पास कोई function है f of x x square, वही एग्जांपल हम लेते हैं। function है पैराबोला इस शेप में, तो अगर इसका रिफ्लेक्शन करना है तो इसका रिफ्लेक्शन क्या होगा, ये उल्टा हो जाएगा ना, तो इसका रिफ्लेक्शन क्या हो जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि इसके पैराबोला की शेप ऐसे हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए हम आइडेंटिफाई कब करते हैं कि कोई function ग्राफ में, ठीक है, हमने पीछे जो इक्वेशन था उसमें हमें तो मैंने आपको बता दिया था कि कब function होगा कब नहीं। अगर वन टू वन होगा रिलेशन तो तब function होगा, ठीक है, जैसे मैंने आपको पीछे बताया था। अब यहाँ पर अगर ग्राफ में हमसे पूछ ले, पेपर में आ सकता है आपको एक शेप दी हो और पूछा हो कि ये function है कि नहीं, ठीक है, तो आप लोगों को जो है function को देख के समझ आएगी। एक function इस शेप में, ठीक है, ये ज़िगज़ैग शेप में, और इसके ऊपर आप वर्टिकल लाइन एक ड्रॉ करें तो अगर function बहुत सारे पॉइंट पे कट कर रहा हो एक लाइन को, ठीक है, ये लाइन कट हो रही है बहुत सारे पॉइंट, तो ये function नहीं होगा। और अगर दूसरी साइड पे देखें तो ये भी देखिए इर्रेगुलर शेप है, लेकिन एक पॉइंट पे कट हो रहा है, तो जब एक पॉइंट पे कट होता है तो वो function होता है, ठीक है। ये पॉइंट आप याद रख लें कि कब होता है कब नहीं, ये आ सकता है एमसीक्यूज़ में, आपको ग्राफ दिया हो और पूछा हो कि कौन सा function है और कौन सा नहीं। अब आगे आ जाते हैं operation of function. Operation मतलब एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन कैसे होती है। जैसे हमने रियल नंबर में किया था, कॉम्प्लेक्स नंबर में किए थे, अब हमारे पास function की आ जाते हैं ऑपरेशन। तो अब हम we can add, subtract, multiply and divide function, but for division आप लोगों को डिवीजन के लिए याद रखना है कि division by zero is not allowed in mathematics. तो आप लोगों ने रिस्ट्रिक्ट करना होगा कि g is not equal to zero, f of g कोई भी function है वन बाई टू या टू बाई थ्री, तो वो नीचे जो डोमेन जो डिनोमिनेटर होता है वो ज़ीरो ना हो। ये मैंने आपको पीछे डोमेन और रेंज के लिए भी समझाया था कि डोमेन और रेंज के लिए रिस्ट्रिक्ट करना पड़ता है डिवीजन में कि ज़ीरो ना हो डिनोमिनेटर। तो इस तरह function में ये आपको याद रखना है। एग्जाम्पल कुछ अब हम देख लेते हैं कैसे होती है, एक आपको समझ आ जाएगी तो बाकी भी आसान है, ठीक है। एडिशन कैसे होती है, कोई दो function हमारे पास f of x plus g of x, तो प्लस आ गया क्योंकि एडिशन हो रही है। क्वेश्चन में हमारे पास एफ ऑफ एक्स दी हुई है वैल्यू और जी ऑफ एक्स वैल्यू दी हुई है, इनको ऐड करना है। ये शॉर्ट क्वेश्चन है, पेपर में ये आ सकते हैं, ठीक है, बहुत क्योंकि हमारे पास हमने कंप्यूटर में पेपर करना होता है सिस्टम पर, तो वो इतने लेंथी क्वेश्चन नहीं देते, ये क्वेश्चन आ सकता है उस इसलिए। अब एडिशन देखिए, हमने एक function लिया एफ ऑफ एक्स की जगह हमने एफ ऑफ एक्स लिखा, बीच में हमने पॉजिटिव साइन डाला क्योंकि एडिशन कर रहे हैं, और जी ऑफ एक्स हमने जी ऑफ एक्स की वैल्यू लिखी। एडिशन कैसे होगी, इसमें हमारे पास आपको पता है क्वाड्रेटिक मतलब हमारे पास हाईएस्ट पावर से स्टार्ट होता है। हाईएस्ट पावर इसमें हमारे पास क्या है, एक्स स्क्वायर है ना, तो हमने पहले एक्स स्क्वायर लिखा, उसके बाद एक्स वाली पावर प्लस टू एक्स, से फोर में से थ्री चले गए तो हमारे पास माइनस वन आ गया, ठीक है। उसके बाद हम सब्ट्रैक्शन का देखें तो हमारे पास f of x minus g of x minus कर रहे हैं तो हमारे पास बीच में माइनस लग गया, तो हम यहाँ ब्रैकेट लगाएंगे क्योंकि ये माइनस अगर हमने ब्रैकेट ना लगाया तो इसका मतलब होगा कि ये माइनस सिर्फ एफ एक्स स्क्वायर के साथ है, ये तो एक्स स्क्वायर के साथ नहीं है, ये तो दोनों के साथ है, इसलिए हम ब्रैकेट लगाते हैं।
अब ये हमारे पास एक्स स्क्वायर, अब जब ब्रैकेट खोलेंगे तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, यहाँ पे एक्स माइनस एक्स आ जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो फोर हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस फोर हो जाएगा। तो प्लस फोर और प्लस थ्री हम करेंगे तो सेवन आ जाएगा। ये एक्स स्क्वायर बड़ी वैल्यू पहले, फिर टू एक्स वैसे ही, और इन दोनों को हमने ऐड किया तो सेवन एक्स, क्योंकि seven four minus minus plus होता है तो इसलिए ये ऐड कर लिया हमने। उसके बाद मल्टीप्लिकेशन देखें तो वही प्रोसेस है सारा मल्टीप्लाई करने का। टू को पहले इसके साथ करें और इसके साथ करें, या तो टू को पहले इसके साथ, थ्री को इसके साथ, फिर टू को इसके साथ, और मतलब आपका वो है पहले किसको किसके साथ करते हैं, ठीक है, मतलब चारों को एक दूसरे के साथ करना है। तो टू एक्स को हमने जब एक्स स्क्वायर के साथ किया तो हमारे पास टू एक्स क्यूब आ गया, टू इसका और वन इसकी पावर ऐड हो गई। फिर हमने थ्री एक्स को एक्स के साथ किया, थ्री एक्स स्क्वायर आ गया। अब टू एक्स को फोर के साथ भी करना है तो माइनस साइन है, माइनस टू फोर ज़ार एट एक्स, और फिर थ्री को भी फोर के साथ करना है, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, तो साइन माइनस का। इसमें सिंप्लीफाई नहीं होता क्योंकि एक पावर थ्री है, एक टू है, एक वन है और कुछ भी नहीं। अगर दोनों सेम होती कोई पावर तो हम उसको ऐड सब्ट्रैक्ट कर लेते। डिवीजन में हमारे पास देखिए, हमारे पास आता है इसी की अब डिवीजन करें तो हम इसमें रिस्ट्रिक्ट करेंगे कि division by zero is not allowed. यहाँ पर क्या आ जाए कि ये ज़ीरो हो जाएगा। अगर हमने यहाँ टू लिखा तो टू टू ज़ा फोर हो जाएगा, तो प्लस फोर माइनस फोर हमारे पास कट जाएगा। तो हम यहाँ पर क्या रिस्ट्रिक्ट करेंगे कि प्लस माइनस टू इसमें अलाउड नहीं है, क्योंकि हमारे पास पावर में तो ज़रूरी नहीं है कि माइनस हो या प्लस हो, तो वैसे भी पावर माइनस भी हो तो वो तो हमारे पास एडिशन में ही आ जाएगी, इसलिए हमने इसका ये रिस्ट्रिक्ट कर लिया। अब इसकी सिंप्लीफिकेशन कैसे होती है, ऊपर तो कुछ भी सिंप्लीफाई करने को नहीं है, वैसे ही नीचे देखें तो हमारे पास A square minus B square का फॉर्मूला बन रहा है। A square minus B square is equal to A plus B A minus B, ठीक है। तो आपने हम एक दफ़ा प्लस में लिख लिया, अब हम यहाँ पर फोर की जगह टू लिखेंगे क्योंकि हमने टू का स्क्वायर लिया ना, टू टू ज़ा four, A square plus B square, तो बी तो यहाँ पर हमारे पास टू आएगा क्योंकि टू का स्क्वायर लेंगे तो फोर आता है, तो एक दफ़ा प्लस एक दफ़ा माइनस, ठीक है। इसी की जगह अगर डिवीजन में एक और क्वेश्चन मैंने एक और एग्जांपल लिखी है, अगर इस तरह डिवीजन आ जाए कि x plus one divide by x square minus one, तो हमने नीचे वाले को वही फार्मूला बनता है, ए स्क्वायर प्लस वन के ऊपर स्क्वायर तो वन ही आता है ना, तो वन स्क्वायर हमने किया तो ये A plus B A minus B one किया, x plus one x minus one, same same value cut गई तो हमारे पास क्या आ गया, एक्स माइनस वन आंसर आ गया। होप सो आपको इस ऑपरेशन की समझ आ गई होगी एडिशन डिवीजन की।